कौलकादा नाइट राइडर्स और मुंबा इंडियन्स के बीच खेले जा रहे है आईपेल के मुकाबले में पहले तो रोहिश शर्मा और फिर क्विंटन डिकोग ने तहल का मचा कर रग दिया क्विंटन डिकोग ने रोहिश शर्मा के आउट होते ही मैदान में गेंदबाजों की ऐसी क्लास लगाई कि गेंदबाज डिकोग के सामने गेंदबाजी करने से भी टरने लगे आपको बता दे रोहिश शर्मा और क्विंटन डिकोग ने पहले विकेट के लिए 78 रन की साज़ेदारी की लेकिन टीम के 78 रन के स्कोर पर 30 गेंदों में 33 रन बना कर रोहिश शर्मा नरायन की गेंद पर शुम्बन गिल को अपना कैस थमा बैठे और पवेलियन बैठ गे लेकिन क्विंटन डिकोग नहीं रुकने वाले थे उन्होंने मातर 35 गेंदों में अपना अर्षटक ठोक कर ये बता दिया कि वो भी रोहिश शर्मा से कम नहीं है क्विंटन डिकोग ने अपनी अर्षटक ये पारी में तीन चोके और तीन शांदार चपके जड़े हलागी दूसरी तरह सूर्य कुमार यादव भी उनका साथ नहीं दे पाए और 10 गेंदों में 5 रन बना कर चलते बने लेकिन मैदान में टिकी रहे क्विंटन डिकोग जिनोंने तुफानी अर्षटक जड़ कर ये बता दिया कि वो किसी भी गेंदबाज को बख्षेंगे नहीं लेकिन क्विंटन डिकोग पर सिद्धिक क्रिष्णा की गेंदपर कैच आउट हो गई और 42 की अंदों में 55 बना कर पवेलियंग चलते बने फिलाल देखना होगा कि मुंबाइ इंडियन्स के क्यार के सामने कितना बड़ा स्कोर खड़ा करती है तो आप इस वीडियो को शेर कीजिए और जुड़े रहे हैं हैडलाइन स्पोर्स के साथ